Tahir Gora के शो बिला तकल्लुफ़ में मैं हलीमा सादिया आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। आज हमारी बातचीत होगी भारत में हिंदी हार्टलैंड स्टेट्स में बीजेपी की जीत के हवाले से। इसके साथ साथ बातचीत करेंगे दुबई में होने वाली कॉन्फ्रेंस कॉप 28 के हवाले से। इसके अलावा हम तज्जिया करेंगे इसराइल हमास की जारी जंग पर और आखिर में पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल पर कुछ तबसरा करेंगे। तो चलिए चलते हैं सबसे पहले Tahir Gora साहब के पास। ताहिर, भारत में हिंदी हार्टलैंड की तीन बड़ी स्टेट्स बीजेपी जीत गई है। आप भारत की इन स्टेट्स में इलेक्शन के रिजल्ट्स को किस तरह देखते हैं, इस पर कैसे तबसरा करेंगे?
देखिए, ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है बीजेपी के लिए और भारत के पॉलिटिकल जर्नी के लिए, क्योंकि ये जो तीनों स्टेट्स हैं इनमें पहले तो छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की गवर्नमेंट थी। अगर हम 2018 के इलेक्शंस को देखें तब कांग्रेस ने कोई गालबन 68 के करीब सीटें यहाँ से जीती थी, 90 सीटों की ये असम्बली है। अब बीजेपी 54 सीटें लेकर मेजोरिटी गवर्नमेंट बनाने में कामयाब हो गई है। कांग्रेस 68 के नंबर से गिर के 35 सीट्स पे पहुंच गई है। तो छत्तीसगढ़ को एक तरह से कांग्रेस का गढ़ समझा जाता था, लेकिन बहरहाल अब बीजेपी ने कांग्रेस को क्लीन स्वीप कर दिया है वहाँ पे। इसी तरह मध्य प्रदेश, एमपी की जो रियासत है भारत में, ये अपने जियोग्राफिक एरिया की वजह से, उसके साइज़ की वजह से गालिबन भारत की सबसे बड़ी रियासत है। पॉपुलेशन में तो खैर यूपी है। इस रियासत में 230 सीटें हैं और उन 203 सीटों में से बीजेपी 163 सीट्स लेकर मेजॉरिटी गवर्नमेंट बनाने में कामयाब हो गई है। एमपी में जब हम 2018 के इलेक्शंस को देखते हैं तो तब बीजेपी के पास उस वक्त गालिबन 109 सीटें थी, समथिंग लाइक that, और 114 इनके पास थी कांग्रेस वालों के पास, तो वो इनकी माइनॉरिटी गवर्नमेंट थी 2018 की। लेकिन बीजेपी ने बाद में, चूँकि कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं था, माइनॉरिटी गवर्नमेंट थी, बाद में वो सीटें इधर उधर हो जाती हैं, जो कि हाँ ऑफ कोर्स पॉलिटिक्स में जो होता है कि जब इतना क्लोज मार्जिन हो तो वो फिर बीजेपी अपनी माइनॉरिटी गवर्नमेंट बनाने में इन बिटवीन द टाइम कामयाब हो गई।
अलायंसेस भी होते हैं, अलायंसेस की वजह
अब बहरहाल बीजेपी 163 सीटें लेकर, यानी काफ़ी उन्होंने गेन किया वहाँ पे और मेजोरिटी गवर्नमेंट बनाने में कामयाब हो गई। अब उनको कोई ख़तरा नहीं है आइंदा पाँच साल। कांग्रेस की वहाँ पे सीटें तेज़ी से गिरी, उनके पास गालबन अब 63 66 सीटें उनको मिली हैं। तो बहरहाल उनका तो चांस नहीं है, चूँकि वो ना तो माइनॉरिटी गवर्नमेंट बनाने की पोजीशन में है, बस वो अपोजिशन में ही बैठेंगे अगले पाँच साल। राजस्थान में बीजेपी जब प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी पावर में आए थे तो उस वक्त राजस्थान में बीजेपी की सरकार थी। फिर 2018 के इलेक्शन में राजस्थान में बीजेपी की जो सरकार है वो गिर गई थी और इनकी सरकार आ गई थी। अच्छा, मैं शायद गलत मिक्सअप कर गया, प्रॉबेबली राजस्थान है अपने एरिया के एतबार से सबसे बड़ी रियासत। हर एमपी राजस्थान को मैं समटाइम मिक्स कर देता हूँ। एनी how Rajasthan में एक 199 की असम्बली है सीटों की, जिसमें 100 सीट्स चाहिए होती हैं गवर्नमेंट बनाने के लिए। तो बहरहाल बीजेपी के पास वहाँ पर अब 115 सीटें हैं, तो यानी पाँच साल उनके वहाँ पर भी अब पक्के हैं, कोई माइनॉरिटी गवर्नमेंट नहीं है, सरकार गिरने का कोई खदशा नहीं है। तो ये तीनों ये तीनों जो स्टेट्स हैं भारत में Hindi Heartland की स्टेट्स कहलाती हैं। Hindi Heartland में और भी, हिंदी बेल्ट में और भी सीटें हैं, मगर ये हार्टलैंड जो है इसमें बीजेपी का जीतना, और वो भी इस मौका पर कि जबकि आगे फेडरल Elections भी सर पे खड़े हैं, एक बहुत बड़ी जीत है बीजेपी की। और लगता है कि ये जो जीत है ये बड़ी इम्पोर्टेंट जीत है। और मुझे ये भी लग रहा है कि हमें कनाडा अमेरिका में बैठे हुए बीजेपी की इस जीत से यहाँ पर भी ऑप्टिक्स बड़े अच्छे मिलेंगे, क्योंकि कनाडा अमेरिका में ऐसे ही जो हमारा लेफ्ट का एक्सट्रीम मीडिया है, जो कि ज़्यादा है, जो वेस्टर्न मीडिया है, वो बीजेपी की सरकार मोदी जी को ऐसे ही वो हिंदुत्व पार्टी कह के ललकारते रहते हैं।
पॉलिटिकली इतने ज़्यादा आपस में इंक्लिनेशन नहीं है।
नहीं नहीं है। तो वो बहरहाल अब वो जो सब की उम्मीदें थी, चूँकि देखिए ना छत्तीसगढ़ में तो कांग्रेस की अच्छी खासी स्ट्रेंथ थी, वो गिर गई। राजस्थान में उनकी सरकार थी, वो चली गई। फिर यहाँ पर भी एमपी में भी वो शाना बशाना थे, पैरेलल थे बीजेपी के। अब दुनिया को पता चल गया कि वहाँ भी वो बहुत पीछे चले गए हैं। और जो इंडिया अलायंस एक बना था पॉलिटिकल, उसका भी फ्यूचर खत, ख़तरे में हो गया। तो बहरहाल मेरा ये ख्याल है कि इन पॉलिटिकल रिजल्ट से जो हार्टलैंड हिंदी से आए हैं, बीजेपी को और भारत दोनों को बड़ी तकवीत मिलेगी।
तक़वियत तो मिलेगी। चलिए इस पे एक सवाल मेरी तरफ से आपको ये है कि क्या ये रिजल्ट्स पॉलिटिकल डायनामिक्स के चेंज और new world India as a new India की तरफ इशारा है या क्या आप इस पे क्या सोच समझते हैं?
देखिए, ये ये बातें दोनों तरफ ही इशारा हैं, इसलिए कि भारत की तमाम अपोजिशन पार्टियां।
इकट्ठी हैं या इकट्ठी होने की कोशिश करती हैं, सिर्फ एक शख्स नरेंद्र मोदी के ख़िलाफ़ और एक पार्टी बीजेपी के ख़िलाफ़। लेकिन उनकी ये जो नौ दस साल से सारी कोशिशें हैं, जितनी तोहमतें वो लगाते हैं, जितने इल्ज़ाम लगाते हैं, बीजेपी उतना ही ज़्यादा राइज होकर उभरती है। तो इसका मतलब ये है कि भारतीय अवाम प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के लिए और बीजेपी के लिए बहुत ज़्यादा अपनी जो एफिलिएशन है वो शो करते हैं। और इससे पॉलिटिकल चेंज तो ऑलरेडी आई हुई है, लेकिन ये जो रियासतों में भी हो रहे हैं इलेक्शन, यहाँ पर भी, भी चेंज आ रही है।
और चेंज चाहते, पॉलिटिकल चेंज,
इससे फिर इंटरनेशनल स्टेज पे दुनिया को ये मैसेज मिलता है कि prime minister Narendra Modi populist leader नहीं है, पॉपुलर लीडर हैं। तो ये बहुत बड़ा मैसेज उनको मिलता है दुनिया में।
चलिए, तेलंगाना में कांग्रेस और मिजोरम में जेड पी एम की जीत को आप कैसे देखते हैं?
जी, इसमें जेड पी एम की जीत जो मिज़ोरम में है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, उस पर मैं बात अभी करता हूँ। तेलंगाना पे पहले बात करता हूँ। तेलंगाना में कांग्रेस जो है वो सरकार बनाने में कामयाब हो गई है, क्योंकि तेलंगाना में जो कुल सीट्स बताई जा रही हैं वो गालिबन 119 है। और जो सिचुएशन है वहाँ पे तेलंगाना में ख़ास तौर पर वो आठ सीटें मिली हैं बीजेपी को। बीजेपी पहले भी वहाँ पे कोई कोई ख़ास पोजीशन उसकी नहीं है। गालिबन बीजेपी की पहले वहाँ पे शायद एक सीट ही थी उनकी, तो उनके लिए तो एक अच्छा है कि सात सीटों का इजाफा हो गया है। वहाँ पे सरकार थी बीआरएस की। बीआरएस की जो सरकार है वो अब गिर गई है। उनकी अच्छी खासी सीटें थीं। वो पहले गालिबन बीआर की जो वहाँ पे 60 प्लस सीटें थीं वो अब कम होके 39 हो गई हैं। और इंडियन नेशनल कांग्रेस जिनकी सीटें वहाँ पे बढ़ गई हैं, 64 हो गई हैं। तो जिसका मतलब ये है कि 64 से मुराद ये कि अब वो पाँच सीटों या चार सीटों की बरतरी से मेजोरिटी गवर्नमेंट बनाने में कामयाब हो गई है। तो इंडियन नेशनल कांग्रेस को तेलंगाना में अब कोई ख़तरा नहीं है, उनकी माइनॉरिटी सरकार नहीं है, मेजोरिटी सरकार है। बीजेपी की बहरहाल कुछ सीटें बढ़ी हैं, बीआरएस की सीटें कम होकर उनकी सरकार ही ख़त्म हो गई। और जो वहाँ पे असदुद्दीन ओवैसी हैं हमारे, जिनकी all India Muslim political party, उनकी सात सीटें थी और वो सात सीटें ही लेने में कामयाब हो गई। इसका मतलब ये है कि उनका स्टेटस को बरकरार रहा है। तो तेलंगाना में ख़ास तौर पर हैदराबाद और गिरदो नवा के इलाकों में मुसलमानों की अच्छी खासी पॉपुलेशन है। वैसे भी तेलंगाना स्टेट में और भी जगह पे है मुसलमानों के पॉकेट्स, तो इसलिए असदुद्दीन ओवैसी, उनके भाई, उनकी पार्टी का वही तेलंगाना ही मेन गढ़ है और उन्होंने जितनी सीटें उनकी थी उतनी सीटें उनकी पार्टी को दोबारा मिल गई। तो मेरा ये ख्याल है कि तेलंगाना की सूरत हाल तो चेंज हुई है, बी आर एस की बजाय इंडियन नेशनल कांग्रेस के पास आ, सरकार चली गई। अब जो मिज़ोराम की सूरत हाल है, जो मैंने देखा, ये 40 सीट्स की स्टेट है, जिसमें एक नई पार्टी जिसका अभी आपने नाम लिया जेड पी एम, ये ये कामयाब हुई है। अच्छा, ये छोटी सी रियासत है, इसमें पॉपुलेशन के एतबार से जो हम भारत को जब पढ़ते हैं तो पता चलता है कि पॉपुलेशन के एतबार से ये राइडिंग या वहाँ की जो कॉन्स्टिट्यूंसीज है बहुत पॉपुलेटेड नहीं है, यानी बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन नहीं है। कुछ सीटों पे तो कपल हंड्रेड वोट से लोग जीतते या हारते हैं। तो ये ये जो रियासत है, ये भी इंटरेस्टिंग बात है, मिज़ोराम, इसकी पॉपुलेशन 97 98 परसेंट क्रिश्चियंस है, यानी बहुत बड़ी ओवरवेलमिंग जो, यानी 97 98 परसेंट जब पूरी रियासत की आबादी ही क्रिश्चियन होगी तो इनका फिर डिफरेंट है स्कूल ऑफ थॉट। ये बड़े समझदार पढ़े लिखे लोग हैं और ये नॉर्थ ईस्ट, जो भारत की नॉर्थ ईस्ट की रियासतें हैं उनमें से एक है। तो बहरहाल इस पार्टी के बारे में और एक और बात बताई जाती है, इसके जो सरबराह हैं जो अब बनेंगे चीफ मिनिस्टर, वो आईपीएस ऑफिसर रह चुके हैं। इंदिरा गांधी की किसी सरकार में वो उनके चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर भी थे। बहुत ही वेल ग्रूम्ड आदमी बताए जाते हैं। इन्होंने आज ही कहा है कि हम जो सेंटर की सरकार है उसके साथ बड़ी अच्छी कोऑपरेशन के साथ अपनी सरकार चलाएंगे, लेकिन हम सेंट्रल के सेंट्रल लेवल पे किसी पार्टी के साथ हम अलायंस नहीं करेंगे, पॉलिटिकल अलायंस नहीं करेंगे। तो बहरहाल ये तो मिज़ोराम की कहानी है। मिज़ोराम में एक और बात, ये जो जेड एम पी की, ये जो जेड पी एम गालबन ये नई पार्टी है, इसका नाम भी मेरे मुंह पे नहीं चढ़ रहा। ये जो पार्टी है जेड पी एम, इसके बारे में ये भी कहा जाता है कि इनके जो कैंडिडेट्स भी ज़्यादातर थे वो यंग लोग थे और यंग लोगों की बहुत बड़ी परसेंटेज इस स्टेट में रहती है। वो तो वैसे पूरे साउथ एशिया में बहुत रहती है, भारत में भी बहुत बड़ा नंबर है। तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की पार्टी सेंटर में या दूसरी स्टेट्स में जो जीत रही है उसमें भी यूथ का बहुत बड़ा योगदान है। इसी तरह यहाँ पर यूथ ने जेड पी एम को वोट दिया और यहाँ पे बीजेपी को भी 40 में से दो सीटें मिली हैं।
चलिए, भारत में इन रिसेंट पांच रियासतों से आप भारत के सेंट्रल इलेक्शन 2024 में जो होने वाले हैं इनको किस तरह प्रोजेक्ट करेंगे?
देखिए, अब ये जो रीसेंट पांच रियासतों के इलेक्शन हैं, इससे तो ये बात वाज़ेह हो गई और यही लगता है कि इलेक्शन ट्वेंटी ट्वेंटी फोर मोदी सरकार फिर एक बार, वो जो एक नारा था वो वो फिर मुकम्मल हो रहा है। क्योंकि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की पार्टी बीजेपी ने ये जो इलेक्शन लड़ा है वो एक कैंपेन है मोदी की गारंटी के नाम से।
तो मोदी जी वेलफेयर जो लोगों को सहूलियात फराहम करना चाह रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि किसी और की गारंटी नहीं होगी, ये मेरी पर्सनल गारंटी है, आप मुझे जितवाएंगे आपको वेलफेयर मिलेगी। अच्छा, लोगों ने फिर देखा भी है कि किस तरह गरीबों के घरों को राशन गया, करोड़ों करोड़ों मिलियंस एंड मिलियंस गरीबों के घरों को राशन मिले हैं रेगुलरली, उनको सिलेंडर गैस के इतनी सहूलियात मिली हैं।
और मोदी साहब की बहुत अच्छी एक स्टेटमेंट रही कुछ अर्सा पहले जो उन्होंने दी, जब बहुत ज़्यादा बात हो रही थी कि क्या करना चाहिए दुनिया को बेहतर करने के लिए, तो उस पर उन्होंने कहा कि गुर्बत जड़ है बहुत सारे इश्यूज़ की, तो हमें हर चीज़ छोड़ के गुर्बत के ख़िलाफ़ ऐलान जंग करना चाहिए।
या
ये एक बहुत, और उसके लिए ये बात मैंने यहाँ इसलिए भी मेंशन की कि उसके लिए प्रैक्टिकली वो नज़र भी आते हैं कि वो इंडिया बहुत खुशकिस्मत है इस सिलसिले में कि उनका लीडर ये महसूस करता है कि उनके लोगों को रिलीफ मिलना चाहिए, बेसिक नेसेसिटीज़ में, बेसिक लाइफ की चीज़ों में कुछ ना कुछ वो कर सकें तो कर दें।
बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल बिल्कुल आप ठीक कह रही हैं। देखिए, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी या बीजेपी पर उनके जो ओपोनेंट्स हैं ये इल्ज़ाम लगाते हैं कि ये हिंदू या हिंदुत्व कार्ड खेलते हैं, वो उनका हक है, इसलिए कि हिंदू जो सनातनी धर्म है वो उस देश की सिविलाइजेशन है। अच्छा, लेकिन सिर्फ वो ये कार्ड नहीं खेल रहे, जैसा कि दूसरी पार्टियां आइडियोलॉजिकल कार्ड्स खेलती रहती हैं जी, कोई सेकुलरिज्म का, कोई ज़ात पात का, लेकिन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी भी अगर ये अपना कार्ड खेलें तो कोई इसमें हर्ज वाली बात नहीं, बड़ा जायज़ कार्ड है, मगर वो डिलीवर भी करते हैं। जबकि हम दो दो दूसरी पार्टियों में हम ये देखते हैं कि वो डिलीवर नहीं कर रहे, जो वो बातें हैं खाली बातें हैं।
हाँ, जैसे उन्होंने
प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की आप देख लीजिए दस सालों से जो सरकारें चली आ रही हैं उसमें जिस तरह जीएसटी का वहाँ पे लागू हुआ, जिस तरह वहाँ पे आप देख लीजिए उन्होंने आ, किया, आ, लोगों को ये वेलफेयर्स दी, सिक्योरिटी अपने देश की मजबूत की, इंटरनेशनल स्टेज पे थ्राइव किया, इकॉनमी बहुत आगे निकली, कोविड का क्राइसिस भी आया, वो पूरी दुनिया में आया था खैर, लेकिन भारत के लिए वो बड़ा ही चैलेंजिंग क्राइसिस था, 1.4 बिलियन लोगों का देश है। तो इस सारे सूरत हाल में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इन सब चैलेंजेस को फेस टू फेस हैंडल किया, और जिसकी वजह से लोग ये कहते हैं कि सिर्फ ये हिंदुत्व की बात नहीं करते, वो तो ठीक है, जायज़ बात है, ये हमें रिलीफ भी देते हैं, हमें लेकर भी आगे जाना चाहते हैं। अभी आपने कहा कि दिखता है प्राइम मिनिस्टर मोदी जिस तरह की पॉलिसियां ला, लाते हैं गुर्बत को कम करने की सूरत हाल, हम भी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के गुज़िश्ता नौ दस साल के दौरे में कोई चार पांच बार भारत गए हैं, हर बार हमें इम्प्रूवमेंट नज़र आती है। मतलब अभी हम लास्ट फेबररी में वहाँ पे थे, ऑनेस्टली मुझे तो वो जो गुर्बत में वो जो सड़कों पे या गलियों में जो एक चल रहा होता है ना, गुर्बत के मंजर होते हैं, वो वो कम हुई है, मांगने वाले कम हैं, तो बड़ी बड़ी चीज़ें महसूस होती हैं।
सिस्टम देखिए वो सिस्टमैटिक हर चीज़, हर लेयर ऑफ सोसाइटी, गुर्बत हर जगह है। इस वक्त हम ग्लोबल वर्ल्ड जिसमें रह रहे हैं उसमें इकोनॉमिक क्राइसिस इस बात का सबूत है कि वो अवाम जो लेस प्रिविलेज्ड है, जिसके पास नेसेसिटीज़ के लिए भी गुंजाइश नहीं है, हमारे कनाडा में देख लीजिए, वो लोग बढ़ रहे हैं, दिन ब दिन बढ़ते चले जा रहे हैं और ये बीच में से सांस लेना कम हो रहा है, उस पर तो कोई दो, दो बात नहीं है। लेकिन आप हर लेयर को सिस्टमेटिक कर दें जिसमें लोगों की मिजरी से ज़्यादा उनका सिस्टम एक चल पड़े जिसमें कि वो निस्बतन बेहतर तौर पे एक बेहतर माशरे के अंदर सांस ले सकें, ये बहुत अहम है। ये गुर्बत के साथ ये चैलेंज लेना और इसको करना, ये एक बड़े लीडर की क्वालिटीज़ में आता है। चलिए अब हम चलते हैं कॉप अट्ठाईस की कॉन्फ्रेंस की तरफ, जो 30 नवंबर को दुबई एक्सपो सेंटर में शुरू हुई और 12 दिसंबर तक जारी रहेगी। अब तक के खुसूसी मामलात को आप कैसे उनके ऊपर रोशनी डालेंगे?
देखिए, ये बड़ी इम्पॉर्टेंट कॉन्फ्रेंस है हर साल की तरह, और ये अट्ठाईसवीं कॉन्फ्रेंस है जैसा इसका नाम बताता है। तो इसमें पूरी दुनिया की रिप्रेजेंटेशन है, पूरी दुनिया इसमें पार्टिसिपेट कर रही है। शुरू के दिनों में ही कुछ वर्ल्ड लीडर्स भी गए, जिनमें प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी भी थे, गालिबन फ्रांस के भी सदर थे उसमें, और भी हेड ऑफ द स्टेट्स थे। इसमें हमारे कनाडा के जस्टिन ट्रूडो नहीं गए, इवन अमेरिका से prime minister sorry president Biden भी नहीं गए। आ, लेकिन मिडल ईस्ट इसको होस्ट कर रहा है, यूएई I mean इसको होस्ट कर रहा है। तो इस कॉन्फ्रेंस में बड़े अच्छे डिसीजन अब तक सामने आए हैं। अभी तो ये कॉन्फ्रेंस जारी है, इसमें कुछ और भी आ, हम देखेंगे कि क्या ऐलानात होते हैं। आज ही मैं सुबह कैनेडियन रेडियो पे सुन रहा था ख़बर में कि आज ही कैनेडियन सरकार ने भी कहा है कि वो कोई फाइव परसेंट रिडक्शन करेंगे तेल की प्रोडक्शन, तेल की उन प्रोडक्ट्स की प्रोडक्शन पर जिनकी वजह से माहौलियात पे असर पड़ता है, जिनकी वजह से इकोलॉजी पे असर पड़ता है, और उन्होंने कहा है कि वो उस पर करेंगे। अमेरिका की तरफ से ये खबरें हैं कि वो इन नेक्स्ट ट्वेल्व फिफ्टीन ईयर्स वो अपने एटी परसेंट जो है प्रोडक्शन में कमी करेंगे। तो ज़ाहिर है फिर ये इलेक्ट्रिक कार्स और इलेक्ट्रिक चीज़ें जो है जो हैं वो आएंगी। तो दुनिया में एक बहुत बड़ा चैलेंज है। एटलीस्ट ये जो कॉन्फ्रेंसेस हैं इसमें बैठने का फ़ायदा ये है पूरी दुनिया को कि एक तो वो कुछ पैसे पूल करते हैं सारे कि भाई कैसे उसको हैंडल करना। दूसरा, ये सरकारें, पूरी दुनिया की सरकारें, पूरी दुनिया का मीडिया इस पे परेशान होता है, गौर व फिक्र करता है कि भाई ये हमारी जो आइंदा की नस्लें हैं, आने वाली नस्लें हैं, उनका क्या बनेगा।
जैसे इंटेलेक्चुअल्स बैठ के डिस्कोर्सेज करते हैं, इसी तरह पॉलिटिकल लीडर बैठ के पॉलिटिकल सॉल्यूशंस के ऊपर टेबल टॉक करते हैं, जिससे कि एक पूरे का पूरा मंजरनामा क्रिएट होता है, जिसमें हर शख्स अवेयरनेस की तरफ जाता है कि वो क्या कर सकता है। ये बहुत अहम होता है शायद।
देखिए, इसमें भी देखिए जैसे यूएनओ है, वहाँ पे भी इकोलॉजी को हैंडल करने के इदारे हैं, लेकिन ये एक अलग से बना हुआ है ये जो है कॉप, इसका गालिबन इससे मुराद ये है कि कोऑपरेटिव्स ऑफ पार्टीज़, यानी तमाम पार्टीज़, यानी पूरी दुनिया की जो जो कंट्रीज़ हैं उनका आपस में कोऑपरेशन। तो ये एक स्पेशल फोरम है और इस पे फिर कोई पॉलिटिकल बात भी नहीं होती, इस पे तो माहौलियात की बात ही होती है, इस पे तो यही एजेंडा होता है। और ये ऐसा एजेंडा है जिस पे दुनिया के सारे मुल्क मुत्तफ़िक हैं ऑलमोस्ट। और रूस अमेरिका वैसे ना बैठ सकते हो आपस में, लेकिन रूस का भी ये कंसर्न है कि भाई ये माहौलियात, अमेरिका का भी कंसर्न है।
One world we are living in और इट अफेक्ट्स एवरीबडी.
या या या
और उसके साथ साथ ये है कि सर्टन थिंग्स हम we can control, certain things are beyond control. तो अब मेरा ख्याल है कि ये जो माहौलियात का मसला है ये इस पॉइंट पे है कि जिसमें ये ह्यूमन कॉस्ट के ऊपर है, यानी आइदर आवर लाइफ्स एंड और the life of the earth, you know.
या बिल्कुल आप ठीक कह रही हैं। और देखते हैं कि इस कॉन्फ्रेंस के बाकी दिनों में क्या रिजल्ट्स आते हैं, यानी क्या इसमें और डिसीजंस होते हैं, और फिर उसके मुताबिक हम सूरत हाल को जज करेंगे।
जैसे आपने कहा कि इस पे कंट्रोवर्सीज़ के मुतल्लिक ज़रा थोड़ा सा हमें ज़्यादा मज़ीद गाइड कीजिए, क्या कंट्रोवर्सीज़ हैं एज़ यूजुअल हर कॉन्फ्रेंस पे होती हैं, इस पे भी हैं?
जी, इस कॉन्फ्रेंस के शुरुआत से पहले ही एक कंट्रोवर्सी तो ये बनी कि जब दुबई के मिनिस्टर जो गालिबन इस कॉन्फ्रेंस के चेयरपर्सन भी हैं, वो ऑयल और गैस की कंपनी है उसके भी चेयरमैन हैं, तो उनके चेयरपर्सन इस कॉन्फ्रेंस के होने की वजह से कंट्रोवर्सी बनी कि भाई ये ऑयल और गैस की प्रोडक्शन वाली कंपनी के ये चेयरमैन है, तो ये तो खुद कंपनी जो है जो माहौलियात का माहौल ख़राब कर रही है। तो एक तो कंट्रोवर्सी वहाँ से शुरू हो गई। तो खैर उन्होंने उसको कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट कहा और ये वो ये वेस्टर्न वर्ल्ड में एक काफ़ी बड़ा मसला होता है। लेकिन फिर जाहिर है कॉज बुरा नहीं है, ये सब ने महसूस किया, मीडिया ने भी आवाज़ उठाई उस कंट्रोवर्सी की, वो कॉज बुरा नहीं है। फिर उन्होंने खामोशी इख्तियार कर ली। लेकिन ये इस पे भी बात होती रहेगी। गालिबन अमेरिका के एक्स फॉर्मर वाइस प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने भी इस पे बात की, तो ज़रा फिर ये ख़बरों का शह सुर्खियाँ बन गई, उनकी हेडलाइंस बन गई। एक तो ये कंट्रोवर्सी रही। एक कल ही स्टेटमेंट दी है दुबई के ही मिनिस्टर ने, शायद उन्हीं साहब ने जो इसके चेयरपर्सन है कॉन्फ्रेंस के, तो उनसे जब कहा तो उन्होंने कहा कि ये जो फॉसिल फ्यूल है इसके बारे में हमारे पास कोई प्रिडिक्टेबल साइंस नहीं है, कुछ इस तरह की बात उन्होंने की। तो इस पे अब वो एक दो दिन से मीडिया शोर कर रहा है कि भाई ये क्या, अब मुझसे अगर कोई पूछेगा तो मुझे तो नहीं पता साइंस का, मैं ऐसे ही मतलब इस माहौलियात की साइंस के बारे में कोई कॉमेडी क्रिएट करता फिरूँ। अब उन मिनिस्टर साहब का क्या कॉन्टेक्स्ट है वो जाने, साइंसदान जाने या फिर आ, मीडिया जाने। हम भी अगरचे मीडिया हैं, लेकिन मैं मैं पर्सनली समझता हूँ कि जब मुझे बात की डेप्थ से समझ आएगी तो मैं इस पर बात करूँगा।
साइंस की एक्सपर्टी नहीं है ना मीडिया में, जो साइंस डिपार्टमेंट अगर मौजूद है और एक्सपर्ट्स उसमें हैं और वो अपनी कोई रिपोर्ट लाते हैं तो दैट मेक्स सेंस।
जी। हाँ, वो भी मेक सेंस करता है। और फ्रैंकली बड़े बड़े जो मीडिया हाउसेज हैं, New York Times, Washington Post, C N N, B B C, इनके दावे तो होते हैं कि इनके पास सभी किस्म के एक्सपर्ट्स हैं। मैं इस मसले पे बात नहीं कर रहा। अब वो इंटरनेशनल इश्यूज़ पे कई जगहों पे लगता है कि पता नहीं इनके मीडिया एक्सपर्ट इन ख़ास इश्यूज़ पे उनकी कितनी अकल है, वो मशकूक होती है। तो अगर वो इतने आम से मामलात पे, मतलब लिटरेचर जैसे होगा या इवन वर्ल्ड पॉलिटिक्स या या साउथ एशिया की पॉलिटिक्स या इवन मिडल ईस्ट की पॉलिटिक्स पे उनके एक्सपर्ट ऐसे ऐसे नए बयान देते हैं कि बंदा ये कहता है कि ये तो नॉन साइंस साइंटिफिक इश्यूज हैं, इन पर तो आप ज़रा ठीक से समझ लें।
पॉलिटिकल इश्यूज हैं तो पॉलिटिकल इश्यूज को पॉलिटिकल साइंटिस्ट को ज़्यादा अच्छे तरह या सोशल, कल्चरल या
हाँ, हालांकि पॉलिटिकल, कल्चरल, सोशल इश्यूज, ठीक है ना, वो उन इश्यूज पे नहीं बात ठीक से कर पाते। शायद उन इशू पे उन इश्यूज पे बात ठीक से करना ज़्यादा मुश्किल है। साइंस पे बात ठीक से करना या गलत करना बहुत मुमकिन है, क्योंकि साइंस बड़ा एक जिसे कहते हैं ना कंक्रीट किस्म का सब्जेक्ट है जिसमें ऑलरेडी रिजल्ट्स या फैक्ट्स मौजूद होते हैं। ये अलग बात है कि साइंस में किसी शोबे में एक फैक्ट आज है तो कल खुद साइंस भी उस फैक्ट को
ऑपोजिट ऑपोजिट या डिनाई।
अपग्रेड कर देती है या डिनाई कर देती है, व्हाटएवर। तो बहरहाल इस ये कंट्रोवर्सी, मैं ये कहूँगा, ये कंट्रोवर्सी जो उन्होंने कल स्टेटमेंट दी है फॉसल फ्यूल्स के बारे में, वो एक एक और कंट्रोवर्सी पैदा हुई। तो अभी तो कुछ दिन है इस कॉन्फ्रेंस में, देखते हैं आने वाले दिनों में और कितनी कंट्रोवर्सी सामने आती है।
चलिए, दुबई से थोड़ा दूर इसराइल और हमास की लड़ाई फिर से जोर पकड़ गई है। करीब एक हफ्ता सीज़ फायर के दौरान कुछ लोगों का ख्याल था कि शायद मुस्तकिल सीज़ फायर की राह निकल आए, लेकिन ऐसा मुमकिन नज़र नहीं आ रहा। आप इस पर कैसे तबसरा करेंगे?
देखिए, मीडिया को तो थी वर्ल्ड जो स्टेक होल्डर्स हैं उनको भी तवक्को थी, कुछ को, सबको तो नहीं, कि भाई शायद अब कोई और रास्ता निकले, क्योंकि जो सीज़ फायर पाँच छः दिन के लिए हुआ था उसमें कोई हंड्रेड प्लस के करीब रफली मेरे पास नंबर है, हॉस्टेज भी छोड़े थे। फिर चंद सौ हमास के या फ़लस्तीनियों के जो प्रिजनर्स थे इसराइल के पास, उन्होंने वो छोड़े थे बदले में। फिर उसके बाद यही इसराइल ने गालिबन यही कहा कि अगर आप दस दस जो जो हॉस्टेज अभी रह गए हैं हमारे, अगर आप उनको टेन पर डे छोड़ते चले जाएं तो हम सीज़ फायर को एक्सटेंड करते चले जाएंगे। ये इसराइल ने ऑफ़र की थी। लेकिन फिर हमने ख़बर दो रोज़ पहले पढ़ी कि कतर उस जो सालसियत कर रहा था वो शायद उससे बाहर आ गया। अब वो इसका ख़तरा ये बताया जा रहा है कि गालिबन जो हॉस्टेज है फर्दर जो उनके नंबर्स हैं वो शायद हमास के पास नहीं है, और अगर कुछ हैं तो वो छोड़ना नहीं चाहते। उनका ये ख्याल है कि अगर हमने सारे ही हॉस्टेज छोड़ दिए तो फिर इसराइल की बम्बार्डमेंट बड़ी खौफनाक होगी। और कुछ हॉस्टेज इस्लामी जहाद के पास बताए जाते हैं, उन पे इसराइल हमास का कोई बहुत ज़्यादा कंट्रोल नहीं है। अच्छा, अब ये जो फिर हुआ, अब ये सीज़ फायर का जो पॉज आया था कुछ दिनों का, उसके बाद अब इसराइल ने बड़ी खौफनाक कार्रवाई शुरू कर दी है, ग्राउंड ऑपरेशन शुरू कर दिए है, तो उससे बड़ी खौफनाक हलाकतें और हो रही हैं। तो इस सारी सूरत हाल में मुझे नहीं लगता कि जो दुनिया के कुछ लोग सोच रहे थे कि शायद सीज़ फायर हो सकेगा वो हो पाएगा, क्योंकि इसराइल का पहले दिन से मौक़िफ़ है कि इस बार हम सीज़ फायर नहीं करेंगे, इस बार हम सिर्फ पॉज देंगे, पॉज भी तब तक रहेगा जब तक आप हमारे लोग छोड़ते रहेंगे। प्रेसिडेंट बाइडन ने भी कह दिया, वरना अमेरिका बीच में हमेशा सीज़ फायर करवाता था ना। अमेरिका इस बार किसी सूरत भी सीज़ फायर की हमायत नहीं कर रहा। वो ये कह रहा है कि हमास का मुकम्मल ख़ात्मा होना चाहिए। अब ये अलग बात है कि हमास तो एक आइडियोलॉजी का नाम है, सिर्फ ऑर्गेनाइजेशन का नाम नहीं है, एक माइंड सेट का नाम है। तो उस उस माइंड सेट का ख़ात्मा तो टोटल पॉसिबल नहीं है। तो मुझे नहीं लगता कि ये सीज़ फायर हो सकेगा।
इस सीज़ फायर में कतर का किरदार बहुत अहम रहा है और है, लेकिन कुछ लोग ये सवाल उठाते हैं कि हमास और तालिबान कोई भी हो, वो उसके जितनी लीडरशिप है वो कतर में बैठी क्यों नज़र आती है, और कतर कैसे सालसी का किरदार अदा कर सकता है जबकि वो तालिबान और हमास के लीडरान जो हैं वो वहाँ बैठे हुए हैं। तो आप इस पे क्या कहेंगे?
देखिए, इसी वजह से कतर ये काम कर सकता है।
क्योंकि कतर प्रेशर डाल सकता है हमास की लीडरशिप पे भी, तालिबान की लीडरशिप पे, जैसे दोहा का हुआ था मुआहदा। ये अलग बात है कि अमेरिकन उनको हैंडल नहीं कर सके, बड़ी तेज़ी के साथ भागे वहाँ से। लेकिन कतर की सालसियत जो आर्बिट्रेशन है वो इसलिए भी पॉसिबल है कि कतर अमेरिका की हर बात मानता है और हर बात समझता है, और अमेरिका को भी पता है कि कतर के साथ उनका अलायंस है। कतर एक छोटा सा मुल्क है, हम कई बार गए हैं वहाँ पे, छोटा सा मुल्क है, डेवलप हो रहा है, रिच मुल्क है। तो जाहिर है वो कतर दुनिया से कोई जिसे कहते हैं कोई किसी किस्म का क्लैश तो नहीं करेगा ना। कतर की जो ओरिजिनल जो आइडियोलॉजी रही है वो ज़रा प्रो मुस्लिम ब्रदरहुड रही है, अब वो भी कम हो गई है। कतर भी मॉडर्नाइजेशन के रास्ते पे है। सऊदी अरब को मोहम्मद बिन सलमान ने और यूएई ने तो कतर के साथ तल्लुकात भी कुछ अर्सा मुकम्मल तौर पर कट ऑफ किए रखे। इनको यही गुस्सा था कि भाई आप हमारे यहाँ ही मुस्लिम ब्रदरहुड को भेज, यानी उसकी जो, चूँकि मुस्लिम ब्रदरहुड से ना तो यूएई खुश है, ना बहरीन खुश है, ना सऊदी अरब खुश है, तो वो तो पसंद नहीं करते। और फिर अल जजीरा का जो रोल रहा वो बहुत ही क्रिटिकल टूवर्ड्स सऊदी अरब और यूएई था, तो वो भी नाराज़ थे। अब उनके तल्लुकात कुछ बहाल होना शुरू हो गए हैं। उसकी वजह यह है कि कतर ने कुछ अपने आप को टोन डाउन किया है। लेकिन इस सारे सागा में कतर, ये मुमकिन नहीं है कतर के लिए कि कतर अमेरिकन ब्लॉक से दूर हो जाएगा। अमेरिकन के साथ करीब है और ख़ुद भी वो मॉडर्नाइज हो रहे हैं। मुस्लिम ब्रदरहुड अगर कतर पहले सपोर्ट करता था तो मुस्लिम ब्रदरहुड के कुछ सर्कल्स कतर की रजीम के लिए भी ख़तरा है। तो कतर एक बैलेंस रख रहा है और ये ज़रूरी है कि कतर में ये लोग बैठे हुए हैं। अगर ये लोग कतर में ना बैठे हुए हैं तो फिर कौन सालसी करवाएगा? कतर फ़लस्तीनियों को वैसे तो नहीं घुसने दे रहा, ये तो नहीं कह रहा कि आ जाओ भाई, या हमास के आम लोग तो नहीं आ रहे, सिर्फ बड़े बड़े जो उनके मिलियनर्स लीडर्स बैठे हुए हैं वही है ना। तो वो मेरा ये ख्याल है कि यूरोप और अमेरिका इस बात को अप्रिशिएट करते हैं कि कोई तो उनका पार्टनर, कतर उनका वन ऑफ द पार्टनर है, कोई तो उनका पार्टनर इन लोगों के साथ राब्ते में है। अगर अब देखिए ना, ये जो सालसी हुई है, सीज फायर हुआ, ये भी तो कतर ने करवाया ना, जिसमें एक सौ के करीब इजरायली हॉस्टेज भी आए, छूटे, तो इसराइल को फ़ायदा हुआ।
और बायलैटरल टॉक्स में दूसरे का पॉइंट ऑफ व्यू सुनना भी बहुत ज़रूरी होता है।
दूसरे का सुनना वो तो चलिए एक अलग इशू है, मसला ये नहीं है। मसला ये है कि चूंकि कतर मीडिएशन इसलिए कर पा रहा है कि कतर राब्ते में है सबके।
वही मैं कह रही हूँ कि आप
हाँ, अगर कतर राब्ते में नहीं होगा, देखिए ये जो होता है ना कि एक पॉइंट ऑफ व्यू मेरा एक आपका, वो तो सुनते ही तो हैं ही सारे मेज़ पे।
लेकिन असल इशू ये होता है कि मसाइल को रिजॉल्व करना, वरना तो शोर ही पड़ा रहता है कि मेरी बात मेरी नहीं ख़त्म होती, आपकी बात आपकी ख़त्म नहीं होगी और किसी ने किसी मसले को हल नहीं करना। But Qatar is in a position to resolve some issues. वो मेज़ पे बैठा के, चूँकि वो कहता है कि भाई आपको मैंने रखा हुआ है, आपकी जायदाद को, आपके असासों को भी तहफ़्फ़ुज़ दिया हुआ है, तो ज़रा मेरी इतनी बात तो सुनो ना। चूँकि अमेरिका में तो उनका असासे नहीं है कि अमेरिका उन पर अपने जो है शिकंजा कस सके। तो कतर का ये जो लीवरेज है ये अमेरिका को, वेस्टर्न वर्ल्ड को सूट करता है, कतर को भी सूट करता है।
चलिए, इसराइल हमास की जंग अब किस तरफ को निकलती नज़र आ रही है?
जी, ये है, ये जंग पहली जो गुज़िश्ता जंगें हुई हैं उससे ज़्यादा, बहुत ज़्यादा ख़तरनाक जंग है, जैसा कि तबाही के स्केल से हम अंदाज़ा कर सकते हैं कि अब तक का एज ऑफ now जब मैं और आप बात कर रहे हैं कोई सिक्सटीन सेवनटीन थाउजेंड पैलेस्टीनियंस मारे जा चुके हैं। बहुत बड़ा नंबर होता है। इससे पहले इतने बड़े नंबर इतने शॉर्ट पीरियड में नहीं मरते थे। इसी तरह हमास हमास ने जिस तरह की बर्बरियत की, इसराइल के जो बारह सौ चौदह सौ लोग मारे, ऐसा कभी पहले नहीं हुआ था इस तरह की दहशतगर्दी। तो ये बिल्कुल एक नया लेवल है इस जंग का और मुझे ये जंग रुकती नज़र नहीं आ रही। देखिए, इस जंग को रोकने के लिए दुनिया भी कह रही है, अरब लीग का भी इजलास हुआ, सब कुछ हुआ, लेकिन कोई भी एक तो फ़लस्तीनियों को एकोमोडेट नहीं कर रहा, दरवाजे नहीं खोल रहा, सब ज़बानी कलामी बातें कर रहे हैं, क्योंकि उनको ये ख़तरा है कि गज़ा से आने वाले फ़लस्तीनियों में जो बेचारे आम मासूम बच्चे भी हैं, औरतें भी हैं, बूढ़े भी हैं, उनमें कुछ ही हमास के लोग भी उनके मुल्कों में आ जाएंगे। हमास के लोगों को कोई भी रिसीव करने के लिए तैयार नहीं है। इवन ईरान जो उनका हमायती है, ईरान की चूँकि सरहद ज़रा उनसे दूर है, वो इसलिए खोले भी तो कोई फ़ायदा नहीं है, वो तो समुद्र को पार करके जाना पड़ेगा, तो अभी इस पोजीशन में नहीं। लेकिन ईरान की अपनी इकोनॉमिक सिचुएशन कोई इतनी अजीम नहीं है कि वो कोई एक दो मिलियन रेफ्यूजीज़ को एकोमोडेट कर सके।
अकोमोडेट कर। और मेरा ख्याल है जैसे आप हमेशा कहते होते हैं कि ये दरअसल आइडियोलॉजिकल वॉर है और उसके अंदर माइंडसेट बहुत अहम है और पैलेस्टाइन के लोगों के साथ बिलाशुबा ये एक बहुत बड़ा क्राइसिस, बहुत बड़ा इंसानी क्राइसिस है। लेकिन अब जो माइंडसेट वहाँ मौजूद है वो उससे भी उससे रिलेटेड ही एक क्राइसिस है। तो मेरा ख्याल है शायद इसीलिए बहुत से मुल्क जो हैं वो घबराते हैं कि कोई भी इनिशिएटिव लेने से क्या, यानी इसका कोई हल मौजूद नहीं है, कोई सलूशन नहीं है।
देखिए, इसका सोल्यूशन अपेरेंटली तो कोई मौजूद नहीं है। तो वही एक पुराना मंत्रा है कि टू स्टेट एग्जिस्टेंस की बात कि भाई इसराइल के साथ एक पैरेलल पैलेस्टाइन हो। अब वो पैरेलल पैलेस्टाइन स्टेट को कायम करने वाले हमास, इस्लामी जहाद, फ़तह, ये आपस में ही एक मेज़ पर नहीं बैठ सकते। जिन्होंने जो फ़लस्तीनियों के नुमाइंदे हैं, ये आपस में लड़ते रहते हैं। अच्छा फिर मुसलमानों की कॉन्स्पिरेसी आ जाती है कि जी ये इनकी आपस की लड़ाइयाँ इसराइल की वजह से है। भाई वो खुद भी चार मुसलमान तो I am sorry to से मतलब एक मेज़ पे इकट्ठे नहीं बैठ सकते मुख्तलिफ स्कूल ऑफ थाट के। ये तो हर जगह है दुनिया भर में। अच्छा अब ये सिचुएशन है, तो इस सिचुएशन में ये जो जंग है, जो आपका बुनियादी सवाल है, ये अब काफ़ी तबाही की तरफ जा रही है, क्योंकि ये रुकने वाली नहीं है। अभी हमने देख लिया कुछ दिन का सीज़ फायर हुआ, उसके बाद जैसे ही सीज़ फायर का पॉज ख़त्म हुआ, साथ ही इसराइल ने फिर चढ़ाई कर दी। अब हमास ने भी गोले दागने जितनी उनकी कैपेसिटी है शुरू कर दी है। अब जाहिर है मतलब तबाही पहले ही खौफनाक हद तक हुई हुई है और तबाही होगी। और देखिए ये जो अब इस फ़लस्तीन बनना है टू स्टेट वाली जो बात है, वो अब गज़ा की पट्टी और वेस्ट बैंक की पट्टी है, वो नक्शे में नहीं दिखती, इतनी छोटे छोटे वो इलाके हैं। जो ज़रा ज़्यादा बड़े इलाके थे वो ऑलरेडी इसराइल के कब्ज़े में कई सालों से जो कॉन्फ्लिक्ट चला रहा आ चुके हैं, और वो इलाके हैं जिनको इसराइल ने ऑफ़र की थी डिफरेंट ओकेजन्स पर पी एल ओ को कि भाई आप ये बना लो, हमारी जान छोड़ो, फ़लस्तीन बना लो। उन्होंने माना ही नहीं, उन्होंने कहा नहीं हमें तो पूरा इसराइल चाहिए। उन्होंने कहा अच्छा फिर ठीक है, वो इलाके भी हाथ से गए। तो एक तो इनकी आपस की चपकलिशें इतनी खौफनाक हैं, ये फिर लाशों का कारोबार करते हैं। सैडली मैं दुख से कह रहा हूँ, उस पर इनको बिलियंस एंड बिलियंस डॉलर्स मिलते हैं, ये खा पी जाते हैं, क्योंकि इनका तो जितने लोग मरे हैं हमास तो उत, उतना फ़ायदे में, यानी ये कितने दुख की बात है।
ये तो थ्रू आउट द वर्ल्ड जो दहशतगर्दी होती है या जो जंग होती है उसमें ये तो एक बहुत बड़ा फैक्टर है।
जी।
चलिए आखिर में थोड़ी सी बातचीत पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे के हवाले से। दो हफ्ते तो हाजरा खान की किताब का चर्चा रहा, फिर इमरान खान ने अपनी पार्टी का एक चेयरमैन बना डाला। जेल में मुसलसल इमरान खान के ख़िलाफ़ अदालतें लग रही हैं। इमरान खान कब तक पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर छाए रहेंगे, इसके बारे में आपकी क्या राय?
आपका बुनियादी सवाल है कि पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर इमरान खान कब तक छाए रहेंगे? वो काफ़ी अरसे तक छाए रहेंगे। देखिए, हैं हों तो वैसे तो वो बूढ़े हो चुके हैं, सेवेंटी प्लस हैं। हमारे वेस्टर्न स्टैंडर्ड के मुताबिक हर बूढ़ा आदमी जो है वो एटी से शुरू होता है। तो खान साहब इतने यंग हैं, दिखते हैं, फिट आदमी हैं, तो वो शायद फिफ्टीज़ के दिखते हैं। हमें नहीं पता कुछ महीनों से वो जेल में है, जब जेल से आएंगे तो कैसे वो देखेंगे। लेकिन बहरहाल एक उम्र है, एक नेचुरल एस्पेक्ट है। तो मेरा ये ख्याल है कि इमरान खान बहरहाल पाकिस्तान का एक सियासी कल्ट है।
मैं पर्सनली इमरान खान को, इमरान खान की पॉलिटिक्स को जितना मर्जी नापसंद कर लूँ, इससे इमरान खान की पॉलिटिक्स पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। इसलिए कि पाकिस्तान की आवाम जो उनको चाहते हैं और वो पाकिस्तानी जो पाकिस्तान से बाहर रहते हैं, जो उनको चाहते हैं, वो भी वैसे ही हैं जैसे इमरान खान है।
हाँ मैं इसी तरफ आ रही थी कि क्या ये भी सवाल माइंडसेट का ही बनता है कि क्योंकि वो एक ही तरह का सोचते हैं, एक ही तरह का समझते हैं और एक ही तरह का अमल करते हैं।
पक्का पक्का सवाल माइंडसेट का। एक ही तरह के अमल भी करते हैं। दूसरा उनका चक्कर क्या है कि वो आइडियलाइज करते हैं। देखिए, अमल तो शायद जो इमरान खान करते चले आए हैं, करते हैं, उनकी ज़ाती ज़िंदगी है, लेकिन चूंकि वो पब्लिक फिगर हैं इसलिए हम उन पर क्वेश्चनिंग भी करते हैं। वो उस उस लेवल के अमल की सलाहियत पाकिस्तान के बाकी अवाम जो उनको चाहने वाली अवाम है शायद उसमें ना हो चुकी। इमरान खान तो एक सॉर्ट ऑफ रासपुटीन किस्म के लीडर हैं। लेकिन मेरा जो पर्सनली उनसे इख्तलाफ होता है वो उनके विजन का होता है। कोई विजन नहीं है, बहुत ही सतही बातें करते हैं, बहुत दोगले आदमी हैं। अब मतलब फ़ौज के कंधों पर चढ़ के आए, फ़ौज के फिर ख़िलाफ़ हुए, जब फ़ौज ने उनको फैसिलिटेट नहीं किया। अभी भी फ़ौज, पाकिस्तान की फ़ौज उनको एक सिग्नल दे दे कहे कि जनाब कोई बात नहीं, अब हम दोबारा लाएंगे, ये फिर उनके हक में नारे लगाते फिरेंगे। He is a very unpredictable man, same is the his fan club. ठीक है।
मुझे तो ऐसा लगता है कि दरअसल आप कहते हैं विजन नहीं है, मेरा ये ख्याल है कि विजन उतना बड़ा नहीं है जितना बड़ा होने की ज़रूरत है। जैसे कि क्रिकेट में उन्होंने बहुत नाम कमाया, इंटरनेशनल शोहरत की, शौकत खानम मेमोरियल, यानी उनके लैंडमार्क्स हैं, लेकिन जिस कैलिबर का इस वक्त विजन चाहिए, होना चाहिए, जिसकी ज़रूरत है, जैसे कि आप अपनी आवाम को समझ के उनके मुताबिक उसको कुछ कुछ पॉजिटिव्स अपना कंट्रीब्यूशन करें, शायद वो उसकी लैकिंग है।
देखिए, इमरान खान लकी आदमी भी हैं, उनको अच्छी टाइमिंग मिली। बिलाशुबा वो अच्छे क्रिकेटर थे। उस ज़माने में मैं क्रिकेट बहुत शौक से देखा करता था। जब इमरान खान इलेक्शन भी, जब क्रिकेट का वर्ल्ड कप जीते तो हमने वो सारा मैच देखा उनके, मैंने सारे मैच देखे उस उस ज़माने में, सारे मैच क्रिकेट के देखा करता था उस ज़माने में। तो इमरान खान बहुत अच्छे क्रिकेटर हैं, मगर ऐसा नहीं था कि वो सिर्फ कोई अकेले पाकिस्तान के नंबर वन क्रिकेटर थे। पाकिस्तान में एक से बढ़ के एक उस ज़माने में, आप ज़रा मुश्ताक अहमद से,
जावेद मियांदाद का, हाँ थोड़ा सा पुराना है,
हन, हन, हनीफ से, मैं ज़रा पुराने क्रिकेटर से शुरू हो रहा। ये जो ये जो भाई थे, कैसे कैसे आलीशान किस्म के क्रिकेटर क्रिकेटर थे। फिर आपने जावेद मियांदाद का नाम लिया, बहुत अच्छे बैट्समैन थे।
ज़हीर अब्बास थे।
ज़हीर अब्बास बहुत अच्छे बैट्समैन थे, ऑलराउंडर थे। वसीम राजा मेरे हमसाए थे, वो, वो बहुत अच्छे ऑलराउंडर थे, बुनियादी तौर पर बाउलर थे बहुत अच्छे। अब्दुल कादिर भी हमारे हमसाए रहे हैं। इत्तेफाक की बात यह है कि अब लाहौर में तो अब्दुल कादिर बहुत अच्छे स्पिन बॉलर थे।
न्यू जनरेशन में वसीम अकरम बहुत अच्छे।
हाँ, ये ये उनके बाद में जो इमरान के बाद वाली टीम में वसीम अकरम थे। वसीम अकरम गालबन तभी क्रिकेट में आ चुके थे जब इमरान खान क्रिकेट में थे। तो मतलब ऐसा नहीं था कि he was the only cricketer in Pakistan. इनकी पर्सनैलिटी का करिश्मा रहा कि जी बड़े हैंडसम थे। फ्रैंकली ये भी पाकिस्तान जैसे मुल्कों में तो बड़े जी ये वुमेनाइजर हैं, ये भी लोगों में एक होता है। उसमें सिर्फ वुमेन, सिर्फ मेन को ही नहीं, वुमेन को भी होता है, ये बड़ा ये हीरो आदमी है। अच्छा, इमरान को ये सारे एजेस मिलते रहे। मैंने उनके साथ करीबी काम भी किया हुआ कुछ हफ्ते, वन ऑन वन उनको डील किया हुआ है। मैं खुद उनका बड़ा परस्तार रहा हूँ जब मैं उनसे नहीं मिला था। जब मैं उनसे मिला तो मुझे कोई उनसे कोई शिकायतें नहीं है, मेरा कोई उनके साथ ऐसा मसला नहीं है। मुझे मेरा यही था कि खान साहब के पास विजन बिल्कुल नहीं था, वरना मैं भी 1996 97 में इमरान खान के बारे में यही सोचता था जब ये पॉलिटिक्स में आए कि ये पाकिस्तान के लिए कोई मसीहा है।
He was he was a perfect hero look guy, क्योंकि उनकी लुक्स बेइंतहा लाइक उनको अगर वो शोबिज़ के किसी उसमें होते तो he would have been a very prominent hero of the industry.
ठीक है, नहीं नहीं, वो तो शो बिज में वो बड़े बड़ों को पीछे छोड़ चुके होते हैं, सलमान खान, शाहरुख खान, लेकिन एक्टिंग उनको नहीं आती ना। सिर्फ चेहरे से, अपनी हाइट से तो बंदा हीरो नहीं ना बन जाता।
आप लुक्स हैं आपके अंदर, प्रिविलेज्ड हैं आप, एक खास ग्रूमिंग में रहे हैं, खास।
हाँ, वो, वो सारा कुछ था, सारा कुछ रहा, लेकिन एक्टिंग नहीं आती थी ना। यही मामला ये था कि जब ये पॉलिटिक्स में आए, मैं इनके करीब, क्या मैं ज़ाती बात कर रहा हूँ, तो मैं तो इनका परस्तार और आशिक था। जब मैं करीब गया तो मैंने कहा बेड़ा कर, ये तो इस आदमी को पॉलिटिक्स का पता ही नहीं। अच्छा, वो वाकई उसको नहीं पता था। अब अब शायद वो कुछ सीख गया होगा।
लेकिन लोग तो आइडियल आइडियल वो कहते हैं ना, जो दिखता है वो बिकता है।
हाँ,
तो जो ख़वातीन बहुत परस्तार हैं वो तो लुक्स की और उनके पूरे मैनली जेस्चर की और फिर उसकी स्नॉबरी जो होती है वो एक ख़ास टच के साथ, तो वो बहुत अट्रैक्ट करता है आपको,
वो भी वो भी हैं। हाँ, नहीं नहीं, वो भी करते हैं, लेकिन इमरान खान पाकिस्तान जैसे घुटे हुए मुआशरे में ज़रा ज़्यादा ख़वातीन में भी मर्दों में भी बहुत चाहे जाते हैं। क्योंकि इमरान खान के बारे में या मतलब अगर कोई खातून बेचारी घरेलू खातून अपने कमरे में शाहरुख खान की फ़ोटो तो नहीं लगाएगी, उसका मियाँ नहीं लगाने देगा, लेकिन इमरान खान की वो लगाएगी तो सब उसको चाहेंगे, क्योंकि इमरान खान की फ़ोटो लगाने पे किसी को कोई एतराज़ नहीं होगा।
क्योंकि वो तो उस उनके न नहीं ना सिर्फ हीरो हैं बल्कि वो मजहबी सियासी हवाले से हिस्टोरिकल, अब तो पाकिस्तान की हिस्ट्री में ज़ाहिर है ये सब कुछ आएगा जो कुछ हो रहा है।
हीरो आदमी है ना जी।
हम हिस्ट्री रकम करते हैं अपने, हम जीते हैं जो लाइफ एज अ नेशन, वो हम रकम करते हैं हिस्ट्री के अंदर, तो ये सब चीज़ें तो हिस्ट्री में आएंगी, तो ये सब बातें।
बहरहाल बहरहाल अब यह है कि इमरान खान का जो फ्यूचर है पाकिस्तान की सियासत में वो ख़त्म नहीं होगा। हम सब ने इस दुनिया से चले जाना होता है किसी न किसी वक्त, किसी ने सदा यहाँ रहना नहीं होता है। इमरान खान सब सौ साल जिए, उससे ज़्यादा जिए। जब वो नहीं भी होंगे इस दुनिया में तब भी इमरान खान चाहे जाएंगे, अपने चाहे जाने वालों में। अच्छा, मतलब मैं अगर मैं मेरे जैसे लोग अगर कोई दो चार पाँच दस साल और ज़िंदा रहे, इमरान खान भी ज़िंदा रहे, तो हम तो शायद उनसे इख्तलाफ करते ही रहेंगे। और इमरान खान से इख्तलाफ करने वाले लोग भी पाकिस्तान में मिलियंस एंड मिलियंस रहेंगे। लेकिन इमरान खान की अगर हम बिल्कुल जो बिल्कुल इस वक्त की पॉलिटिक्स उस पर नज़र डालें तो शायद इमरान खान, जिस तरह आपने बताया मुकदमे उनके ख़िलाफ़ चल रहे हैं, जेलों जेल में अदालतें लग रही हैं, तो इस सूरत हाल में मुझे नहीं लगता कि जो आगे आने वाला इलेक्शन अगर वो वक्त पे हो पाया, जिसका ऐलान आठ फरवरी में है, उसमें इमरान खान को कोई स्पेस मिलेगी। लेकिन ये कहना कि आइंदा की पॉलिटिक्स में इमरान खान को स्पेस इसी तरह नहीं मिलेगी, शायद मैं समझता हूँ कि उनके लिए स्पेस फिर निकल आएगी। क्योंकि हमने पाकिस्तान की हिस्ट्री में देखा है कि नवाज शरीफ साहब जिनको तीन बार आर्मी ने खज्जल ख्वार करके जलील करके निकाला, फिर नवाज शरीफ का कम बैक हुआ। तो इमरान खान तो अभी सिर्फ एक बार ही निकाले गए हैं।
लेकिन यहाँ ये बात बहुत अहम है कि नवाज शरीफ साहब को इस बात का क्रेडिट जाता है कि उन्होंने नब्ज़ें समझी पॉलिटिक्स की और वो बहुत दफ़ा मरते मरते बच गए। यानी वो इतने उनको, उनके अंदर पॉलिटिकल सेंसिबिलिटी इतनी इवॉल्व और एवोल्यूट हुई। एंड I hope कि खान साहब भी ज़रूर मैं कहती हूँ कि ज़िंदगी में लर्निंग पॉइंट्स होते हैं, अगर खान साहब अपनी उसको बेहतर कर सकें तो ठीक है, हमारे लीडर हमारा असासा भी हुआ करते हैं।
जी, आखिर में मैं यही कहूँगा, देखिए नवाज शरीफ ने बहुत सीखा। मुझे वो दिन याद हैं, हम बड़े एक्टिविस्ट होते थे, मॉडल टाउन में उनके घर के बाहर भी फिरते रहते थे, उनके साथ इनडायरेक्टली अलैक सलैक भी रही, मुख्तलिफ होते थे, लेकिन वक्त के साथ साथ वो मेच्योर हुए, ग्रूम हुए, बिजनेसमैन थे और हैं। तो बिजनेसमैन में ये खूबी होती है कि वो नेगोशिएट करता रहता है टाइम के साथ, वक्त की नब्ज़ें समझता है। खान साहब में ये क्वालिटी नहीं है। खान साहब ज़िद्दी आदमी है, स्टबन आदमी है, जैसे कहते हैं नार्सिस्ट आदमी है। ये बंदे की पर्सनैलिटी भी उसकी पॉलिटिक्स पे असर डालती है।
बहुत बहुत बड़ा, जितने लीडर्स हैं हिस्टोरिकल उनका फैक्टर बहुत।
तो खान हाँ, तो खान साहब का जो ऊपर से खान साहब में ये जो स्टबन नार्सिस्ट क्वालिटीज़ हैं या या ख़राबियाँ हैं, आप इनको कुछ भी कह लीजिए, ऊपर से खान साहब के पास कोई विजन नहीं है। लेकिन ये क्वालिटी भी बन सकती है, इसलिए कि जब आप इतने स्टबन होंगे और अपनी बात पे अड़े रहेंगे तो कहीं पे आपका बॉल जो है चौका छक्का या आप मतलब विकेट गिरा ही देंगे और कहीं पे फिर आपके बॉल पे छक्का भी लग जाएगा। मैं खान साहब की क्रिकेट की लैंग्वेज यूज़ कर रहा हूँ। तो बहरहाल खान साहब का सियासत में फ्यूचर भी है, मैं कंक्लूड यूँ करता हूँ। और अगर सियासत में कोई उनको बड़ा रोल ना भी मिला तो खान साहब पाकिस्तान की सियासत में हमेशा याद रखे जाएंगे।
आपके इन अल्फाज के साथ ही ख़त्म करते हैं कि दरअसल ये एक निगोशिएशन का आ, आ, जिसे कहते हैं हुनर होना बहुत अहम है पॉलिटिक्स में और it's all about negotiations all leadership is all about negotiations आज के इस शो में हमारे साथ आने का बहुत शुक्रिया। आज का बिला तकल्लुफ़ शो Tahir Gora और मेरे साथ देखने का बहुत शुक्रिया। आप हमारे टैग टीवी के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमारे इसी चैनल पर मौजूद डोनेट के बटन को दबाकर आप पेट्रियन, पेपॉल या क्रेडिट कार्ड के ज़रिए डोनेट कर सकते हैं। Subscribe Tag TV YouTube channel and press the notification button.